Surguja राजपरिवार द्वारा सदियों से चली आ रही परंपरा को निभाते हुए सरगुजा महाराज व छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव द्वारा Surguja Palace अंबिकापुर में विशेष पूजा अर्चना का कार्यक्रम किया गया। Surguja Palace लोगों के लिए खुला हुआ था। सरगुजा के लोग दशहरे के दिन पैलेस घूमने व देखने आते हैं। सरगुजा सियासत काल से चली आ रही रीति रिवाजों का निर्वहन करते हुए परंपरागत रीति रिवाजों के अनुकूल शस्त्रों की पूजा की गई। यह पूजा वर्षों से होती आ रही है। इस पारंपरिक पूजा में टीएस सिंहदेव के साथ उनके भतीजे ने पूजा की, साथ में पूरा राजपरिवार उपस्थित रहा।
मुख्य रूप से सीमाओं की रक्षा सुरक्षा और सभी क्षेत्र के निवासियों का सम्मिश्रण। इसमें अष्टमी पूजन के बाद में महामाया जी के यहाँ से अष्टमी नवमी के संधि के पूजन के बाद आते हैं तो अनुसूचित जनजाति समाज के बैगा वो द्वार पूजन करते हैं और जब तक उनका फाटक पूजा नहीं हो जाता तो राजा भी महल में प्रवेश नहीं कर सकते। तो उनके पूजन के उपरांत ही राजा पुनः उस वर्ष के लिए महल में प्रवेश करते हैं। और आज दशहरा के दिन गज, हाथी, अश्व, घोड़ा और इसके साथ शस्त्र, नवग्रह इत्यादि ये रक्षक सभी सूचकांकों की पूजा करके क्षेत्र की रक्षा सुरक्षा के लिए राजा जो पुरातन समय हुआ करते थे, राजतंत्र जब रहता था, वो पूजा अर्चना करते थे। साथ ही आपने देखा होगा कि आशा, सोटा और निशान जो मुसलमान समुदाय के प्रतीक चिन्ह होते हैं, उनका भी पूजन होता है। नगाड़ा का भी पूजन होता है। इसमें मुख्य रूप से अनुसूचित जाति समाज के उसके रक्षक होते हैं। तो हर वर्ग के क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों के प्रतीक के रूप में विभिन्न प्रकार की पूजा अर्चना की जाती है और उसके बाद सबके सुख की रक्षा और सुरक्षा की एक तरह से जिम्मेदारी लेते हुए और फिर आगे दशहरा का त्यौहार होता है, जिसमें मिलजुल के त्यौहार के आदान प्रदान को हम सब करते हैं।
सरगुजा से तरुण अंबश, Glibs dot in.
For more information, log on to w w w dot glibs dot in.